जय हिंद दोस्तों। तो पहले पार्ट में हमने जितना कवर कर लिया था उसमें हमने देखा था जो भी मैटर्स हैं उनके कैरेक्टर्स, उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में जाना था। अब यहाँ पर हम स्टेट ऑफ मैटर के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा तो पहला पार्ट जाकर देख सकते हैं। तो हम यहाँ से कंटिन्यू करते हैं अपना। तो देखते हैं स्टेट ऑफ मैटर। जैसा कि हमको पता है, जैसा मैंने कल थोड़ा सा बताया था कि जो मैटर होते हैं इनको तीन भाग में, तीन पार्ट्स में डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। जैसे थ्री डिफरेंट स्टेट में होते हैं ये। पहला solid, liquid and gases. Solid, liquid and gases. तो ये देख सकते हैं आप। We can see that the matter around us, हमारे आसपास जितने भी मैटर हैं एग्जिस्ट करते हैं वो थ्री डिफरेंट फॉर्म में है। पहला जैसे कि सॉलिड हो गया, सॉलिड मतलब ठोस। दूसरा हो गया लिक्विड, लिक्विड मतलब तरल, पानी वाला, पानी की तरह जैसे होता है ना तरल पदार्थ वो। फिर तीसरा हो गया गैस, गैस तो आप सभी जानते होंगे। These states of matter arise due to the variation in the characteristic of the. अब इनमें वेरिएशन है, कैसे वेरिएशन है इनके कैरेक्टरिस्टिक में, इनके पार्टिकल्स के। तो चलते हैं हम देखते हैं। तो सॉलिड स्टेट के बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो पहले हम सबसे पहले एक्टिविटी पढ़ते हैं। तो पहली जो एक्टिविटी है, collect the following articles, a pen, a book, needle and piece of wood, stick. Sketch the shape of the above articles in your notebook, moving a pencil around them. Do all these activity definite shape, distinct boundary and fixed volume. तो कहने वाली बात यह है, आप जब पूरी एक्टिविटी पढ़ लेंगे, ये सब पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा कि जितने भी एग्जाम्पल दिए हैं ये सॉलिड के हैं। सॉलिड ठोस, जैसे कि अब इसमें पहला बोला गया था pen, book, needle, piece of wood, ये सब क्या है, ठोस। इनकी क्या है, एक डेफिनेट शेप है। कैसी शेप है, डेफिनेट शेप है इनकी, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा अगर लोहे का आकार है, लोहा है, कुछ भी ईंट है, तो एकदम उनकी डेफिनेट शेप रहती है। ऐसा नहीं कि अपने आप कुछ और हो जाएगी फिर से वो कुछ और हो जाएगी, अपने आप कोई शेप नहीं हो जाती, जो है तो वो है। उनकी डिस्टिंक्ट बाउंड्री है एंड फिक्स्ड वॉल्यूम है, जो उनका वॉल्यूम है वही का वही है, ठीक है। Solid have a tendency to maintain their shape. Solid की एक टेंडेंसी है, उनका कैरेक्टरिस्टिक है, जो उसकी जो शेप है वो अपनी शेप को मेंटेन करके रखता है। When the subject to outside force, solid may break under the force but it is difficult to change their shape. तो सॉलिड को ब्रेक हम कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है उसके ऊपर फोर्स लगाने के बाद उसको हम ब्रेक कर सकते हैं, but it is difficult to change their shape, लेकिन उसकी शेप को चेंज करने में मुश्किल आती है। They are rigid, एकदम ठोस से होते हैं ये। What about the rubber band, can it change its shape on stretching it. देखो अब वो क्या बोल रहा है, रबड़ बैंड है, रबड़ बैंड की हम बात कर रहे हैं, वो भी एक सॉलिड है, उसकी डेफिनेट शेप है, लेकिन उसकी डेफिनेट, अब सॉलिड की बात करें उसमें डेफिनेट शेप है, लेकिन रबड़ को हम एक्सपेंड कर देते हैं, वो तो अपनी साइज कोई और बना लेता है, इतना सा होता है, उसको स्ट्रेच कर देते हैं तो बड़ा हो जाता है, लंबा हो जाता है, तो डेफिनेट शेप की बात हो रही है। लेकिन सॉलिड तो, रबड़ बैंड तो सॉलिड है। तो अगर मैं आपको बता दूं, अगर हम रबड़ बैंड लेते हैं तो उसमें हम एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं तब जाके वो स्ट्रेच होती है, ठीक है। देखो a rubber band change shape under the force and regain, अगर वो फोर्स हम हटा देते हैं तो फिर से वो अपनी अपनी शेप में आ जाती है, जैसी उसकी शेप होती है वैसे फिर से अपनी शेप में आ जाती है। फिर देखिए the force is remove, the excessive force is applied, और अगर उसमें ज़्यादा फोर्स लगा देंगे तो वो टूट जाएगा। The shape of each individual sugar और क्रिस्टल रिमेन फिक्स्ड वेदर, अगर देखो एक दूसरी एक्टिविटी में यही पॉइंट था कि जो शुगर होते हैं, कहाँ है, do all these have a definite shape, distinct boundary and fixed volume, what happen if they are hammered, pull और ड्रॉप, ठीक है, these are capable. अब इसमें एक्टिविटी, इसमें शुगर की बात कर रहा है, the shape of the each individual sugar, अब वो बोल रहा है अगर डेफिनेट शेप है तो अगर शुगर को हम अगर एक कंटेनर में रखे हैं वो तो शेप ले लेता, तो उसकी शेप तो अलग-अलग हो जाती है अगर हम किसी में रखें तो, तो हम बता दें अगर जिस तरह के उसको शेप में रखते हैं, जैसे मान लो हम कोई बोतल वोटल में शुगर को रखते हैं तो उसी तरह का बोतल का आकार ले लेता, लेकिन वो बोतल की वजह से लेता, लेकिन जो शुगर का पीस रहता वो जो भी सॉल्ट या शुगर का क्रिस्टल होता वो तो उसकी शेप तो फिक्स ही रहती, वो थोड़ी ना अलग-अलग होती है, वो वैसी की वैसी रहती है। तो ये आप पढ़ सकते हैं। देखिए the shape of the each individual sugar और a crystal remain fix whether we take it our hand और put in a plate और इन अ जार, जार में लो हाथ में लो, उनकी शेप जो क्रिस्टल की वो रही वही की वही रहेगी। अगर स्पंज की बात करें, स्पंज हम लेते हैं उसको दबा देते हैं वो दब जाता है। अगर डेफिनेट शेप की बात हो रही है, स्पंज जो है हम उसको दबाएंगे वो तो उसकी शेप दूसरी हो जाएगी, लेकिन क्या होता है उस पर भी हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, जैसे ही वो फोर्स हटाएंगे तो फिर से अपनी अपनी स्पेस में आ जाएगी। अब वो जो चपटी हो रही है वो दब जा रही, क्यों दब जा रही है? स्पंज के अंदर क्या होते हैं छोटे छोटे होल्स होते हैं जिसके अंदर एयर चली जाती है, एयर ट्रैप हो जाती है। तो जैसे ही हम उसको दबाते हैं तो एयर जो होती है वो बाहर निकल जाती है। तो ये देखिए पढ़िए, the sponge has a minute hole in which the air trap, when we press it the air expel out and we are able to compress it. तो इधर से एक बात समझ में आती है, सॉलिड जो है, सॉलिड जो है इसकी एक डेफिनेट शेप होती है, ठीक। उसके बाद डेफिनेट शेप होती है, डेफिनेट शेप के बाद क्या होती है, इनका फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, डेफिनेट शेप फिक्स वॉल्यूम। इतनी बात समझ में आई होगी। एंड डिस्टिंक्ट बाउंड्री रहती है इनकी। चलते हैं अब आ जाते हैं हम किस पे, लिक्विड पे। Liquid, the liquid state, water, cooking oil, milk, juice and cold drink. Container of different shape, put ten, 50 ml of mark and this container using the measuring cylinder laboratory. What will happen if these liquid are split on the floor? देखो अब लिक्विड की बात करें, लिक्विड की क्या होती है, इसकी फिक्स शेप नहीं होती है। अगर हम मान लीजिए, अगर हम जिस कंटेनर में रखेंगे वह वैसी शेप ले लेगा, हाथ में रखेंगे तो फैल जाएगा। इसकी कोई पर्टिकुलर एक शेप है नहीं है, फिक्स शेप बिल्कुल नहीं है, जैसा रखेंगे वैसा ही वैसे ही उसमें शेप में आ जाएगा। तो इसीलिए बोला जा रहा लिक्विड की no fix shape but have a fixed volume, लेकिन इसका वॉल्यूम जो रहता है वो फिक्स्ड रहता है। They take up the shape of the container in which they are kept. Liquid flow in the change of shape, जैसे ही फ्लो करता है उसकी शेप चेंज हो जाती है। So they are not rigid but can be called fluid, इसको हम फ्लूइड भी कहते हैं। Where we saw the solid and liquid are can diffuse into the liquid, solid and liquid can diffuse into liquid. The gas from the atmosphere diffuse. अब जैसे कि मैंने डिफ्यूजन का मैंने बताया था, जब दो पार्टिकल्स एक दूसरे में मिक्स हो जाएं, मिक्सचर हो जाएं, तो उसी को वो बोलते हैं डिफ्यूजन। तो यहाँ पर बोला the gases from the atmosphere diffusion and dissolve in the water. अब गैसेस हैं हमारे एटमॉस्फेयर में, कितनी सारी गैसेस हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, जी एक दूसरे में मिक्स हो जाती हैं, और वाटर भी है, specially oxygen, carbon dioxide survive aquatic animal, ये एनिमल के लिए ज़रूरी है। All living creature need to breathe for the survival. The aquatic animal can breathe under the water due to presence. अब देखो जो पानी वाले जानवर रहते हैं, पानी के अंदर जो भी फिश वगैरह रहती है, वो भी तो सांस लेंगी, उनको भी सांस की ज़रूरत रहती है। जैसा कि मैंने बताया था पार्टिकल्स होते हैं वो छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बनते हैं। अब वाटर है वो भी छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हैं। अब जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स मिलकर बनते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं छोटी थोड़ी बहुत स्पेस रह जाती है। अब जो स्पेस रह जाती है उसी के अंदर ऑक्सीजन, अब जैसे वाटर है, वाटर के छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स मिलके छोटे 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 मिलके पूरा एक वाटर बॉडी बना देती है। अब जहाँ पर भी वो स्पेस होगी, अब जो ऑक्सीजन होगी वो स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेगी। अब जो स्पेस को ऑक्यूपाई करेगी वो ऑक्सीजन, वही ऑक्सीजन ये जो एनिमल क्रिएचर होते हैं वो सांस लेने में उपयोग करते हैं, उसको इस्तेमाल करते हैं। देखिए the aquatic animal breathe under the water due to the presence of dissolve oxygen in the water. I hope ये बात समझ में आई होगी। अब ये जब एक दूसरे से मैं इन डिजॉल्व है, इसी को बोल रहा है diffusion. The rate of diffusion of liquid is higher than the the देखो the solid liquid and gas can diffuse into liquid. The rate of diffusion of liquid is the diffusion rate of diffusion of liquid, liquid का डिफ्यूजन जो है ज़्यादा है, हायर है देन सॉलिड, सॉलिड से ज़्यादा है। This is due, this is due to the fact of that liquid, liquid state particle move freely and have a great space between. अब क्यों ज-, क्यों ज़्यादा है डिफ्यूजन रेट, क्यों ज़्यादा है लिक्विड का, क्यों? क्योंकि जो लिक्विड के पार्टिकल्स हैं फ्रीली मूव कर लेते हैं, ठीक है, और इनके बीच में ग्रेटर स्पेस रहती है as compare to solid. Solid में स्पेस कम रहती है और इसमें ग्रेट, इसमें स्पेस ज़्यादा रहती है लिक्विड में, तो इसी वजह से इनकी डिफ्यूज़न रेट ज़्यादा है। चलते हैं हम गैस की तरफ। इतनी बात समझ में आ गई होगी क्या कि इनकी डेफिनेट एक नो फिक्स शेप, लिक्विड की फिक्स शेप नहीं है, ठीक है। उसके बाद इन और फिक्स वॉल्यूम है इनका, लिक्विड का जो है फिक्स वॉल्यूम। अब आ जाते हैं हम गैस पर।
Gas, have you observe a balloon seller filling a large number of balloon from a single cylinder? Inquire from one him how many balloon. देखिए, take a syringe or glue nozzle, remove the pistol from the all syringe, leaving pistol and देखिए तो क्या कह रहा है, इनका कहने का मतलब ये है जो गैस होती है, ये जो गैस होती है, we have observe that the gas are highly compressible. जो गैस होती है हाईली कंप्रेसिबल होती है। मान लीजिए अब वो जैसे ये सिलेंडर होता है, मान लीजिए हमारे घर में आता होगा सिलेंडर, अब उसको क्या करते हैं, दबा दबा कर दबा दबा कर, गैस के अंदर बहुत सारी स्पेस होती है। जैसे ये देखिए बैलून का सबसे बढ़िया एग्जांपल, अब बैलून के अंदर वो गैस फिल करते हैं, अब फिक्स करने के बाद इनके बीच में बहुत सारी गैप रहती है। अब ये जब एक दूसरे से टकराते हैं टकराते हैं, इसी वजह से आपने देखा होगा बैलून उड़ने लगता है, इसी गैस की वजह से। तो वही ये बोलने जा रहा है। अब आप इसको पढ़ें, we observe the gas are highly compressible as compare to the solid and liquid, like LPG gas cylinder that we get in our home for cooking और oxygen supply to the hospital cylinder. जो एलपीजी है सिलेंडर है, ये हाईली कंप्रेसिबल है, सीएनजी गैस है ये भी हाईली कंप्रेसिबल है। तो इनकी क्या है, इनका एक कैरेक्टर तो ये समझ में आता है, ये high, high compressibility, high compressibility, large volume of gas can be occupied, large volume उसमें आ जाता है। इतनी बात समझ आई होगी। तो we can, we come to the know of what is being cooked in the kitchen without entering them. देखो क्या होता है, अगर हम किचन में जाते भी नहीं है लेकिन हमको पता चल जाता है हमारी मम्मी क्या बना रही हैं। क्यों? क्योंकि जो गैस के पार्टिकल्स रहते हैं वो फ्रीली मूव कर लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा फ्रीली मूव कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि डिफ्यूज़न के, जैसे कि अभी मैंने इससे पहली वाली वीडियो में बताया था कि जो भी पार्टिकल्स होते हैं वो एयर के अंदर मिक्स हो जाते हैं, फिर एयर के साथ मूव, फ्रीली मूव करते हुए हमारे पास आ जाते हैं, तो हमें पता चल जाता है, स्मेल आ जाती है। देखिए वही बात है यहाँ पर लिखिए, the particles of the aroma of food mix with the particles of air spread from the kitchen reach us and even further the smell of hot cook food reach us in the second. Compare this. अब देखो जो भी गरम गरम खाना होता है उसकी खुशबू हमें जल्दी आ जाती है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा होगा, मतलब गर्म है यानी टेम्परेचर ज़्यादा, टेम्परेचर ज़्यादा, काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा, काइनेटिक एनर्जी जो है वो ज़्यादा होगी, काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है तो जल्दी जल्दी मूव करेगा तो हम तक पहुंच जाएगा, इसलिए जल्दी खुशबू आती है उसकी। Due to the high speed of particles, large space between them gas show the property of diffusion verify. तो कहने मतलब ये है कि गैस में सबसे ज़्यादा डिफ्यूजन रेट होता है।
In the gas state the particles move around randomly high high speed. Due, due to this random movement the particles hit each other and also wall of the container. The pressure exerted by the gas is because of the force exerted by the particles per unit area of the wall. देखो भाई मैंने बात बोली थी बैलून वाली। अब इनके बीच में ये देखिए काफ़ी स्पेस है बैलून में। देखिए अब ये जब मूव करते हैं एक दूसरे में हिट करते हैं, हिट करते हैं, इनका जो फोर्स, जो फोर्स ये है, इस फोर्स के साथ हिट करते हैं, अब ये बाउंड्री पे जाकर घलेंगे तो वो एक तरह से फोर्स घलेगा, प्रेशर घलेगा, उसी प्रेशर की बात कर रहे हैं। तो इतनी बात आई होप आप लोगों को समझ में आई होगी। हाँ, अगर वीडियो पसंद आई हो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर पहला पार्ट आपने नहीं देखा है तो comment box, link description box में दे रखा है मैंने, जाकर देखिए। वीडियो पसंद आई लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शेयर करें।